Manisha food kitchen में आपका स्वागत है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में लाइक और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएँ। आज मैंने बनाई है chappan kaddu ki sabji मटर डाल के। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बनी है, एक बार आप भी ज़रूर बनाएँ मटर डाल के chappan kaddu ki sabji. सब्जी को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने chappan kaddu को लिया है, उनको छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। प्याज और हरी मिर्च को भी काट लेंगे, लहसुन अदरक को कूट लेंगे। तेल को गर्म करें, उसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा को भुनने के बाद डालेंगे कटा हुआ प्याज। प्याज को अच्छे से भून लेंगे। प्याज को अच्छे से भून लें। उसके बाद डाल देंगे इसमें हरी मिर्चें काट के। हरी मिर्चों को भी अच्छे से भून लें। हरी मिर्च भी हमारे अच्छे से भुन चुकी हैं। अब इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का कुटा हुआ मसाला। इसको भी मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। लहसुन अदरक भी अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च और डालेंगे धनिया पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, जिसमें मैंने लहसुन अदरक कूटा था। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे कटा हुआ टमाटर। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लें। इसको भी थोड़ी देर भूनेंगे। इसको थोड़ी देर ढक कर पका लें, जिसे अच्छे से जल्दी सॉफ्ट हो जाए। टमाटर अब हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इसको अच्छे से मैश कर लेंगे सारे टमाटरों को। सारे टमाटर को अच्छे से मैश कर लें, जिससे कि एक हमारा अच्छा सा टमाटरों का मसाला बन जाए। टमाटर अच्छे से मैश हो चुके हैं सारे। अब इसमें डाल देंगे मटर। सारे मटर को डाल दें, इनको भी मसाले के साथ अच्छे से भून लें। टमाटर को हम अच्छे से भून लेंगे। टमाटर हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे chappan kaddu. यहाँ पर मैंने इनको छोटे टुकड़ों में काटा है और डालेंगे नमक। नमक स्वाद के अनुसार। सब्जी को अच्छे से मिक्स कर लें। अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जी को, जिससे कि नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। सब्जी हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे कटा हुआ हरा लहसुन। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जी के साथ। सब्जी हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसको ढककर पकने दें जब तक कि हमारे chappan kaddu अच्छे से पक ना जाए। और बीच बीच में हम सब्जी को चलाते भी रहेंगे और चेक करेंगे कि सब्जी हमारे अच्छे से गली के नहीं गली। सब्जी को एक बार अच्छे से मिक्स कर लें।
सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लें। सब्ज़ी हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब चप्पड़ कद्दू भी चेक कर लेंगे कि हमारे गले के नहीं गले। एक दो पीस तोड़ के देख लें। सब्ज़ी हमारी अच्छे से पकी नहीं है। अब इसको दोबारा से पकने के लिए रख दें। अब हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है। अच्छे से सब्ज़ी को मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी है। आप भी एक बार ज़रूर बनाएँ मटर डाल के chappan kaddu ki sabji। अगर नहीं बनाई है तो एक बार ज़रूर बनाएँ।